नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। आज इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए न्यू वैकेंसीज यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। यहाँ पे जो न्यू वैकेंसीज है ये एसएससी की ओर से निकल कर आ रही है, ठीक है। मल्टीटास्किंग की आपकी वैकेंसीज निकल कर आ रही है और हवलदार की यहाँ पर जो है आपकी वैकेंसीज निकल कर आ रही है 2023 के लिए। यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है और यहाँ पे जो है कल से इसके ऑनलाइन फॉर्म भराना भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बताऊँगा किस तरीके से बिना गलती के आप लोग को यहाँ पर जो है इस, इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, फॉर्म फिलअप करना है। अगर आप लोग टेंथ पास हैं, ठीक है, इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे जो है टेंथ पास कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं, आप सभी यहाँ पर जो है इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है ग्यारह हज़ार प्लस आपकी पोस्टें निकल कर आ रही है, काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर ये पोस्टें, ठीक है। तो किस तरीके से अप्लाई करना है, ठीक है, जिन लोग फर्स्ट टाइम यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं वो लोग किस तरीके से आईडी बनाएंगे और जो लोग यहाँ पर ऑलरेडी जिन लोग की आईडी है तो वो लोग किस तरीके से अप्लाई करेंगे, यहाँ पर जो है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलते हैं हम लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। उससे पहले जो लोग मेरे इस चैनल पर नए वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेगा ताकि कोई भी job update related important video दोस्तों आप लोगों से मिस ना हो जाए, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं हम लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। दोस्तों यहाँ पे जो है एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। जिन लोगों ने भी नोटिफिकेशन नहीं पढ़ा है तो वो लोग नोटिफिकेशन यहाँ पर पढ़ सकते हैं। वीडियो के नीचे मैं नोटिफिकेशन के लिंक दे दूंगा तो वहाँ से आप ये पूरा नोटिफिकेशन देख पाएंगे, ठीक है। नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़िएगा, उसके बाद इस पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे जो है आप लोग को यूज़र नेम आप लोग को डालना है, जिन लोग का यूज़र नेम है, ठीक है। और जिन लोग का यहाँ पर यूज़र नेम नहीं है वो लोग क्या करें तो वो लोग यहाँ पर जो है न्यू रजिस्ट्रेशन पर जाएंगे, ठीक है। आप लोग को न्यू यूज़र पर जाना है और यहाँ पे जो है रजिस्टर करना है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। यहाँ पे जो दोस्तों जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे न्यू यूज़र, तो यहाँ पे जो है आप लोग का ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। बेसिक डिटेल्स यहाँ पर जो है हमको फर्स्ट स्टेप बेसिक डिटेल्स है। यहाँ पे अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आपको येस सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आधार कार्ड नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पे आप आईडी सेलेक्ट कर सकते हैं, driving licence, PAN card, passport, voter ID, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर डॉक्यूमेंट लिस्ट दिख जाती है। तो आप लोग के पास अगर आधार कार्ड है तो आप येस पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको आधार कार्ड डालना है, वेरीफाई आधार कार्ड नंबर यहाँ पर आप लोग को करना है फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद आपको आपका नेम देना है, वेरीफाई नेम यहाँ पर देना है। हाँ, नेम यहाँ पर जो है आपको टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग देना है, इसमें कोई भी गलती आप नहीं कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपका कभी यहाँ पर नेम चेंज हुआ है तो आप लोग येस करेंगे, नहीं तो इसको यहाँ पर नो करना है, ठीक है। फादर नेम्स आपको यहाँ पर देना है टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग, वेरीफाई फादर नेम आप लोग को यहाँ पर करना है। ऐसे ही सेम ऐसे मदर नेम यहाँ पर आपको देना है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको देना है और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर जो है आप लोग को वेरीफाई कर लेना है। यहाँ पे जो है एजुकेशन बोर्ड आपको देना है, ठीक है, कौन से बोर्ड से आप पास आउट हो। यहाँ पे आप सीबीएसई से पढ़े हुए, एमपी बोर्ड से पढ़े हो, जिस भी बोर्ड से आप पढ़े हो आपको सिलेक्ट करना है। वेरीफाई बोर्ड भी आपको यहाँ पर करना है फ्रेंड्स, ठीक है। आपको यहाँ पर रोल नंबर देना है आपका, ठीक है, रोल नंबर आपको टेंथ क्लास का यहाँ पर देना है। वेरीफाई रोल नंबर यहाँ पर आप लोग करना है और पासिंग ईयर यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है, कौन से ईयर में आपने पास किया है, ठीक है।
नेक्स्ट आप लोग आपका जेंडर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका लेवल ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। अगर आप लोग टेंथ पास है तो टेंथ यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। मेट्रिकुलेशन, हायर सेकेंडरी अगर आप पास है तो हायर सेकेंडरी पे आप यहाँ पर जो है सिलेक्ट करेंगे। अगर आप लोग ग्रेजुएशन है तो आपको ग्रेजुएशन यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। वेरीफाई आपको यहाँ पर जो है मोबाइल नंबर करना है, मोबाइल नंबर यहाँ पर जो है आप लोग को दोनों में डालना है, ठीक है। नेक्स्ट आपको ईमेल आईडी आपकी यहाँ पर सही देनी है, ठीक है, क्योंकि ईमेल आईडी पे ही यहाँ पर आपका पासवर्ड जाएगा, ओटीपी जाएगा, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, मोबाइल नंबर और ईमेल सही दीजिएगा। नेक्स्ट आपको आपका यहाँ पे यूटी और स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी स्टेट से आप आते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सेव आपको कर देना है। नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर जो है अब आप लोग की एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पर है, ठीक है, वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ना, ठीक है, तो आपके यहाँ पर जो है एडिशनल डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी कैटेगरी से आप आते हैं, ठीक है। नेशनलिटी यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क यहाँ पर देना है, अगर आपको कोई तिल है हाथ पर, ठीक है, या फिंगर पे, तो आपको वहाँ पर जो है उसकी डिटेल्स देनी है। नेक्स्ट यहाँ पर जो है आपको परमानेंट एड्रेस आपका देना है, आपको आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, पिन कोड आपको वहाँ का डाल देना है फ्रेंड्स, ठीक है, आपकी सिटी का। नेक्स्ट यहाँ पे जो है अगर आपका जो एड्रेस है ये परमानेंट एड्रेस है तो आपको येस करना है, नहीं तो नो करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव पे यहाँ पर जो है सेव कर देना है इसको, ठीक है। जैसे आप लोग यहाँ पर सेव कर देंगे ना, ठीक है, तो दोस्तों आप लोग के पास यहाँ पर जो है ओटीपी जाएगा, ठीक है, I agree पे आपको क्लिक कर देना है और फाइनल यहाँ पर जो है सबमिट आपको इस ऑप्शन पे कर देना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग के पास दोस्तों आपके जो नंबर आपने दिया हुआ है, ठीक है, जो भी आपने ईमेल आईडी दी हुई है उस पर आप लोग का यहाँ पर ओटीपी जाएगा। तो मैं अब आप लोग को बता देता हूँ किस तरीके से आगे की प्रोसेस हम लोग करेंगे। यहाँ पे जो है आप लोग के पास जो यूज़र आईडी आएगा वो आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है, पासवर्ड डालना है, कैप्चा जो है हम लोग यहाँ पर डाल लेते हैं, ठीक है, कैप्चा आपको इंटर कर लेना है, हम लोग यहाँ पर कैप्चा डाल लेते हैं। उसके बाद लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपकी आईडी यहाँ पर ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईडी ओपन हो चुकी है। कौन सी वैकेंसीज है यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारी वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जो भी यहाँ पर वैकेंसीज है। मल्टीटास्किंग यहाँ पर वैकेंसीज है, नॉन टीचिंग स्टाफ की एंड हवलदार की, जैसे मैंने आपको बताया था। लास्ट डेट कब है तो लास्ट डेट आप देख सकते हैं उन्नीस दो दो हज़ार तेईस यहाँ पर लास्ट डेट रखी गई है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर अप्लाई पे इस सेक्शन पे आना है, तो हम लोग अप्लाई करेंगे, यहाँ पर अप्लाई पे हम लोग इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे जो है आप लोग को थोड़ा वेट कर लेना है, ठीक है, यहाँ पे लोडिंग होगा फ्रेंड्स। देख सकते हैं आप लोग फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा फॉर्म जो है ओपन हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर जो है फॉर्म को पूरा फिलअप करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो है हम लोग को अपना सेंटर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये सारी डिटेल जो है आप लोग की ऑलरेडी फिल आएगी, जो कि आपने रजिस्ट्रेशन टाइम यहाँ पर ऐड की थी, ठीक है। तो इसको आपको यहाँ पर फिल करने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पर सबसे पहले सेंटर सेलेक्ट करना है। तीन सेंटर आपको सेलेक्ट करने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग ये सेंटर सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है हम लोग सेंटर सेलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोग को medium of computer based examination CB, तो आप यहाँ पर जो है किस बेस पे यहाँ पे एग्जाम देना चाहते हैं, आपको हिंदी इंग्लिश आपकी यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर जो है हम लोग इसको इंग्लिश में सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोग को इसको वेरीफाई भी करना है, तो आप लोग यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेंगे, हिंदी भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे जो है सेंटर भी आप तीन सेंटर मिलते हैं, आप लोग जो है सिलेक्ट कर लेंगे, तो हम लोग यहाँ पर सेंटर सेलेक्ट कर लेते हैं। सेंटर यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिए फ्रेंड्स। हम लोग यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया हुआ है, अगर आप लोग यहाँ पे जो E S M for service for arm force में तो आपको यहाँ पर येस करना है, नहीं तो आपको यहाँ पर नो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे जो ये तो एक्टिव है नहीं, ठीक है। इसके बाद आपको और स्क्रॉल करना है यहाँ पर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको डिटेल्स देखने को मिल जाती है। अगर आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन चाहिए तो आप लोग यहाँ पर येस करेंगे, अगर आपको एज रिलैक्सेशन नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप डिटेल्स देख सकते हैं। एज रिलैक्सेशन पे जैसे आप लोग यहाँ पर आएंगे येस करेंगे तो आप लोग को यहाँ पर जो है कैटेगरीज देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आप लोग जिस भी कैटेगरी से आते हैं, अगर आपको एज रिलैक्सेशन नहीं तो आप यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे जो है आप लोग को कोड देखने को मिल जाते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहाँ पर आप गलती नहीं कीजिएगा। तो यहाँ पे जो है मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपको यहाँ पर वैकेंसीज को देखना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ चंडीगढ़ हवलदार यहाँ पर वैकेंसी है, ठीक है। इससे आपको कोड देखने को मिल जाएगा ग्यारह बारह, ठीक है। पहले आप अपने स्टेट से यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। आप जिस भी स्टेट से आते हैं यहाँ पे आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। जैसे यहाँ पर जो है हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपको भोपाल की देखने को मिल जाएगी, ठीक है। मध्य प्रदेश की ऐसे टोटल एमटीएस की यहाँ पर जो है फोर्टी फाइव है, भोपाल की फोर्टी थ्री दी गई हुई है, ठीक है। ऐसे आप चेन्नई की देखेंगे तो फिफ्टी सेवन यहाँ पे जो है आपको पोस्ट कोड देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपको कोड देखने को मिल जाते हैं। तो इस कोड के हेल्प से ही यहाँ पर जो है आप सबसे पहले प्रेफरेंस देख पाएंगे। तो प्रेफरेंस आपको किस तरीके से डालना है वो यहाँ पर जो है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेफरेंस ऑफ स्टेट, जैसे मान लीजिए आपको जिस भी स्टेट के लिए डालना है, ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर जो है इस तरीके से यहाँ पर 45 यहाँ पे इस तरीके से जो है आपका नंबर डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है आप कितने भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है आप लोग ये पूरा जो है फिलअप कर सकते हैं। काफ़ी यहाँ पर जो है इसमें बॉक्सेस दिए गए हुए हैं, इसमें आप लोग इस तरीके से नंबर दे सकते हैं, ठीक है, जो भी आपको नंबर देना है। तो यहाँ पे जो है हम लोग पूरे नंबर्स यहाँ पर जो है डाल सकते हैं आप लोग अपने अकॉर्डिंग। अगर आपको यहाँ पर पूरा फिलअप नहीं करना है तो आप लोग जो है यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पे जो है एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है पूरा यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। जैसे लिखा है वो you are sure your entry X you are can not entry any more state. तो यहाँ पे जो है अगर आप ओके करेंगे तो पूरे पे यहाँ पर क्रॉस आ जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पर जो है कैंसिल करते हैं तो आप लोग यहाँ पे जो है पूरे यहाँ पर जो है बॉक्सेस में फिलअप कर सकते हैं, ठीक है, पोस्ट। तो मैंने यहाँ पर आपको तरीका बता दिया, आप गलती नहीं कीजिएगा। तो यहाँ पे जो है हम लोग पहले पोस्ट यहाँ पे जो है रेफरेंस इस तरीके से फिलअप कर लेते हैं, फिर आगे हम फॉर्म फिलअप करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने पूरे यहाँ पर पोस्ट प्रेफरेंस जो थे मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर मैंने फिलअप कर लिए हैं, बाकी पे यहाँ पे क्रॉस इस तरीके से मैंने कर दिया। आप लोग चाहे तो पाँच सेलेक्ट कर सकते हैं, चार प्रेफरेंस सेलेक्ट कर सकते हैं, पूरे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने तरीका बता दिया। नेक्स्ट उसके बाद आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका सिलेक्ट कर लेना है कि आपका हाईएस्ट जो है क्वालिफिकेशन वो क्या है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर जो है अपने अकॉर्डिंग ये सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर जो है देख सकते हैं डिटेल्स फॉर क्वालिफाइंग एजुकेशन, यहाँ पे जो है आपसे मेट्रिकुलेशन यहाँ पे जो है मांगा गया है, तो टेंथ यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है।
उसके बाद आपको यहाँ पर जो है टेंथ की डिटेल्स देनी है। यहाँ पे जो है आपका स्टेटस क्या है, टेंथ आप पास हैं या नहीं है, कौन सी ईयर में आपने पास आउट किया है, कौन सी यहाँ पर जो है आप लोगों ने यूनिवर्सिटी से ये पास आउट किया हुआ है, ठीक है, कौन से बोर्ड से पास आउट किया हुआ है। तो यहाँ पे जो है हम लोग इसको स्टेटस या जो यहाँ पर डाल लेते हैं। यहाँ पे अगर आपका अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग करेंगे, पास आउट है तो पास आउट करेंगे। कौन से ईयर में आपने पास किया वो डालेंगे, रोल नंबर आपको डालना है, परसेंटेज देना है आपके कितने थे। उसके बाद यहाँ पर अगर आप यहाँ पे आपकी डिटेल शेयर करना चाहते हैं, ठीक है, इस तरीके से आपको येस करेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पर नो पर सेलेक्ट कर लेना है फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पर डिटेल फिल कर लेते हैं। पूरी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर जो है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर वाले सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पर आपको इस अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है फोटो अपलोड करना है। फोटो आपका पुराना नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं whether the photograph has been taken on after 18 October 2022, तो इससे पहले यहाँ पर जो है आपका फोटो होना चाहिए, इसके बाद यहाँ पर फोटो नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। तो आप लोग यहाँ पर येस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर फोटो अपलोड करना है और सिग्नेचर अपलोड करना है। तो फोटो और हम लोग सिग्नेचर अपलोड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ किस तरीके से आपको फोटो यहाँ पर अपलोड करना है, ठीक है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स यहाँ पर गलत फोटो अपलोड करते हैं, जिनके कारण यहाँ पर उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है फ्रेंड्स। तो फोटो के लिए यहाँ पर आप ये चीज़ देख सकते हैं। यहाँ पे जो आपका उल्टा सीधा इस तरीके से फोटो नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेल्फी वाला फोटो नहीं होना चाहिए। चश्मा अगर आपको यहाँ पे इस तरीके से लगा है नहीं दिख रहा है, फोटो यहाँ पर उल्टा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी फ़ोटो नहीं देनी है, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपको ये चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखना है। ब्लैक एंड वाइट में नहीं होना चाहिए, कोई फिल्टर यहाँ पर नहीं लगाना चाहिए, कैप नहीं लगाना चाहिए, ठीक है, ब्लर नहीं होना चाहिए। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हम फोटो अपलोड कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा फोटो और यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड हो चुका है, ठीक है, हमने यहाँ पर अपलोड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप डिटेल्स देना चाहते हैं, यहाँ पर आप इसको येस कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है इस पर I agree पे क्लिक करना है, ठीक है, डिक्लेरेशन अच्छे से पढ़ लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कैप्चा डाल देना है। तो हम लोग यहाँ पर कैप्चा जो है वो एंटर कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है आप लोग इसका प्रिंट आउट ज़रूर लीजिएगा। बाकी यहाँ पर जो है आप प्रीव्यू करके इसकी डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं अगर आप लोग चेक करना चाहते हैं तो। यहाँ पे हम लोग प्रीव्यू पे क्लिक कर देंगे फ्रेंड्स। तो आप लोग देख सकते हैं प्रीव्यू में पूरी डिटेल्स यहाँ पर हमारी आ चुकी है, ठीक है। जो भी हमने यहाँ पर फॉर्म फिलअप में डाली हुई थी, तो आप अच्छे से इसको चेक कर सकते हैं, एक बार अच्छे से इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई गलती हुई तो आप इसको एडिट भी कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो हम लोगों ने कोई गलती नहीं की, हम इसको फाइनल सबमिट कर देते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर जो ये बोल रहे हैं हमको कि अगर आप फाइनल सबमिट करना चाहते हो तो ओके पे क्लिक कीजिए, तो हम यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देंगे और इसका प्रिंट आउट लेकर रख लेंगे। यहाँ पे जो है अब नेक्स्ट ऑप्शन आपको पेमेंट का मिल जाता है फ्रेंड्स, तो हम लोग यहाँ पर पेमेंट भी कर देंगे। यहाँ पे आपको थोड़ा वेट कर लेना है। यहाँ पे जो है आप ओके कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे प्रिंट पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पीडीएफ आ जाएगी, इसको हम ओपन कर लेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, न्यू टैब में, तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं हमारी ये पीडीएफ फाइल ओपन होकर आ चुकी है। इसको हम सेव कर लेंगे और यहाँ पे जो है हमारा फॉर्म सबमिट हो चुका है फाइनली, ठीक है। अब यहाँ पे जो है अगर आप लोग रिजर्व कैटेगरी से आते हो यहाँ पे आपको कोई फीस नहीं लगेगा, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पर जो है जनरल से फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जो है आप लोग का चार्जेस लगेगा। तो यहाँ पे जो है आप लोग इस तरीके से फ़ीस पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप ओके करके यहाँ पर जो है वेरीफाई कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने सारी चीज़ें आपको बताई है किस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है, बिना गलती किए। तो यहाँ पे ऑल ओवर डिटेल्स जो है मैंने कवर कर दी इस वीडियो में। अब भी आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। ये जो पीडीएफ है इसको आप ज़रूर अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। इसमें सिलेबस दिया गया हुआ है, किस सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है आपका ये पेपर आएगा, ठीक है। आपका फिजिकल किस तरीके से यहाँ पर होना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किस तरीके से होना है, सारी डिटेल आपको इस पीडीएफ में देखने को मिल जाएगी फ्रेंड्स। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आई होप दोस्तों आप लोग को वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। यहाँ पे आप एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं कि आपने अप्लाई किया है कि नहीं किया। पेमेंट स्टेटस यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फीस हमारी कंप्लीट यहाँ पर हो चुकी है, ठीक है। तो फीस किस तरीके से यहाँ पर जो है फॉर्म में आपको भरना है ये भी मैं आपको बता दिया हूँ, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर जो है debit card, credit card, net banking के यहाँ पे जो है हेल्प से आप लोग यहाँ पर फीस पेमेंट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। वीडियो अगर दोस्तों आप लोग को पसंद आया तो वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।